नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम आपके लेकर आए हैं एक और नई वीडियो के साथ एक और नई जानकारी। तो दोस्तों जैसा कि राजस्थान पुलिस का एग्जाम है जो स्टार्ट होने वाले हैं, मई में चलेंगे, उनके लिए कंप्यूटर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उसी से रिलेटेड यहाँ कंप्यूटर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेकर आ रहे हैं। जो ये वीडियो की सीरीज, जिसमें पहले भी हमने एक वीडियो डाली थी और आगे भी इसमें डालते रहेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसकी सीरीज़ को लेकर, जो आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे और आप अपनी तैयारी को परख सकते हैं, जांच सकते हैं आपकी कैसी तैयारी चल रही है। ये जो क्वेश्चन अभी हम लेकर आ रहे हैं, जो राजस्थान पुलिस के जो प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनका सोल्यूशन है, जिसमें हम यहाँ पर डिस्क्राइब तरीके से उनका सोल्यूशन बता रहे हैं। तो आप अपनी तैयारी जाँच सकते हैं और इन क्वेश्चनों को एक बार ज़रूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। सबसे पहले हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो पहला नंबर को यहाँ पे जो पेपर का जो हमने स्क्रीनशॉट ले रखा है वो सिर्फ कंप्यूटर के क्वेश्चनों का ले रखा है, उन्हीं के बारे में यहाँ पे हम सोल्यूशन के बारे में चर्चा करेंगे। तो ये जो पेपर है थोड़ा इसमें मतलब जूम ज़्यादा हुआ है तो ये थोड़ा समझ में कम आ रहा है, लेकिन मैं बोल बोल के आपको पूरा बता दूंगा। जैसे सबसे पहले क्वेश्चन नंबर अट्ठारह स्टार्ट होता है, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प है जो अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन निष्पादित करता है। तो यहाँ के इसमें चार ऑप्शन है, storage unit, CPU, input unit और रैम। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा विकल्प है जो अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशंस करता है, यानी कि जिसको ए एल यू बोलते हैं अपन, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट, जो सी पी यू का एक पार्ट होता है। आपको पता होगा सी पी यू के तीन पार्ट होते हैं, सी पी यू में कंट्रोल यूनिट होता है, ए एल यू होता है और एक रजिस्टर्स होते हैं और एक मेमोरी होती है। मेमोरी भी दो प्रकार की, जैसा आपको पता है रैम या रोम, और एक होती है परमानेंट जो वोलेटाइल होती है और एक नॉन वोलेटाइल होती है। वोलेटाइल जो होता है स्थायी होती है, नॉन वोलेटाइल परमानेंट होती है लाइट जाने के बाद में। तो ये इसके सी पी यू के कुछ पार्ट्स होते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सी पी यू का कौन सा जो पार्ट है वो ए एल यू जो है इसको निष्पादित कौन करता है। तो ये सी पी यू का ही पार्ट है, तो इसको निष्पादित भी सी पी यू ही करेगा। तो अर्थमेटिक, अर्थमेटिक और लॉजिकल जो ऑपरेशन होंगे वो कहाँ पे होते हैं, वो सी पी यू में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि एक इमारत के ग्राफिक डिजाइन प्रिंट करने के लिए इनमें से कौन सा डिवाइस सर्वाधिक उपयुक्त होगा। आपको मतलब यहाँ पे जैसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि इमारत यानी कि कोई एक बिल्डिंग है, उसका ग्राफिक डिजाइन करना है और वो प्रिंट करना है आपको, तो उसके लिए कौन सा डिवाइस सर्वाधिक उपयुक्त होगा, प्लोटर, प्रोजेक्टर, ब्रेल रीडर और स्कैनर। तो यहाँ पे आपको पता है कि जो अगर कोई बिल्डिंग होगी तो उसका अगर ग्राफिक डिजाइन प्रिंट करेंगे तो बड़ा मतलब पेज पे आएगा, तो उसके लिए हमें एक प्लोटर की रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा प्लोटर होगा। प्रोजेक्टर क्या होता है, जो अपना विजुअल डिस्प्ले होता है, जब अपने जो पिक्चर हॉल में लगा होता है, हम क्लासों में जो पढ़ाते हैं टीचर्स, वो सब प्रोजेक्ट होते हैं, ठीक है। स्कैनर जो अपनी हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करता है, जैसे अपने फोटो स्कैन करवाते हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट स्कैन करवाते हैं, वो सब स्कैनर होता है, जो कि हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करने की एक प्रक्रिया होती है, इसको स्कैनर, स्कैनर कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर वो था प्लोटर पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर की अगर बात करें तो यहाँ पे क्वेश्चन आता है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प है जो कंप्यूटर में सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होता है, ठीक है। हमने अभी बताया था कि जो मेमोरी होती है दो प्रकार की होती है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी के भी दो पार्ट होते हैं, रैम और रोम। जो दोनों मेमोरी हैं ये प्राइमरी मेमोरी के पार्ट होते हैं। रैम जो होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी बोलते हैं जिसको, रोम होती है रीड ओनली मेमोरी होती है जिसको हम पढ़ सकते हैं, ठीक है।
हार्ड डिस्क और कैसे मेमोरी। कैसे मेमोरी भी जो होती है ये अपने सीपीयू का कंट्रोल यूनिट के अंदर पार्ट, पार्ट होता है और ये रैम के अंदर ही आती है, सबसे फास्ट मेमोरी होती है। मेमोरी में जब हम पढ़ते हैं तो जैसा आपने पढ़ा होगा रजिस्टर सबसे फास्ट होते हैं। जो मेमोरी जितनी स्मॉल होगी साइज में वो उतनी फास्ट होती है। तो रजिस्टर्स, रजिस्टर्स के बाद में कैसे मेमोरी, कैसे मेमोरी रैम, रैम के बाद में रोम और फिर बाद में सेकेंडरी मेमोरीज आ जाती हैं। तो सेकेंडरी मेमोरी जो स्टोरेज डिवाइस होती हैं वो होती हैं अपनी हार्ड डिस्क, ठीक है। जो अपने, अपने जैसे मोबाइल फ़ोन में अपने रैम आती है और एक एक्स्ट्रा जो हम चिप लगाते हैं जिसको बोलते हैं हमने भाई इतने जीबी का पैन कार्ड मैंने डाल दिया इसमें, तो वो सब क्या सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस होती है, इसको हार्ड डिस्क बोलते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस का हार्ड डिस्क होगा। क्वेश्चन नंबर 31 की अगर बात करें, ऑपरेटिंग सिस्टम को किस रूप में परिभाषित किया जा सकता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम को कोई भी कंप्यूटर बिना ऑपरेटिंग सिस्टम कार्य नहीं कर सकता। ऑपरेटिंग सिस्टम अगर वैसे हम समझें तो कोई भी एक ऐसी चीज़ है जो कंप्यूटर और यूजर के बीच में मतलब विजुअल इंटरपर्सन का कार्य करती है, मतलब एक दूसरे के बीच में संबंध बनाने का कार्य, बिचौलिए का कार्य करता है ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है जो। तो एक सॉफ्टवेयर जो विभिन्न गतिविधियों को प्रबंधन और कंप्यूटर संसाधन रिसोर्स साझा करने के लिए उत्तरदायी है, ऑप्शन नंबर ए है ये। ऑप्शन बी है एक सॉफ्टवेयर जो उपयोगिता के लिए कोई विशिष्ट कार्य निष्पादित कर सकता है, एक ऐसा माध्यम जो किसी विशिष्ट विषय पर विस्तृत जानकारी प्रदान करता है जो यूजर के लिए उपयुक्त होती है, और एक स्टोरेज डिवाइस जो उपयोक्ता को, उपभोक्ता को एक इंटरफेस प्रदान करने के लिए उत्तरदायी होता है। तो इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। तो मैंने अभी बताया था कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है एज ए बिचौलिया, जैसे कोई भी आदमी अगर दो चीज़ के बीच में जो मॉडरेट होता है वो बिचौला होता है, उसी प्रकार ऑपरेटिंग जो सिस्टम होता है वो अपने यूजर और जो अपनी सॉफ्टवेयर हार्डवेयर उनके बीच में एक इंटरफेस का कार्य करता है। तो इसका राइट आंसर ए होगा, एक सॉफ्टवेयर जो विभिन्न गतिविधियों के प्रबंधन और कंप्यूटर संसाधन रिसोर्स साझा करने के लिए उत्तरदायी होता है। तो अपना राइट आंसर यहाँ पे ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अगर 42 की बात करें तो निम्न में से कौन सा विकल्प जो प्रोसेस की गई सूचनाओं को यूजर के लिए उपयोगी स्वरूप में रूपांतरित और प्रस्तुत करता है? यानी कि हमने आपको पता है कि जो कंट्रोल यूनिट या मतलब अपने जो इनपुट हम यहाँ से देते हैं और यहाँ से हमें आउटपुट मिलती है। इनपुट जो होती है यहाँ पे हम जो डाटा देते हैं वो मतलब अनवेरीफाइड होता है, मतलब वो एक अप्रिसी या अशुद्ध डाटा किसी भी प्रकार का मतलब एक प्रोसेस में नहीं होता है। हम इनपुट देंगे, कंट्रोल यूनिट को प्रोसेस डाटे में कन्वर्ट करेगी। जैसे हमने कोई जैसे टेबल बनानी है तो हम वहाँ पे सीधा नाम देंगे, उनकी एज देंगे, रोल नंबर देंगे, और जब हम एम एस वर्ड या एक्सेल पर टेबल बनाएंगे तो वो हमें एक फॉर्मेट में बनाकर हमें आउटपुट प्रदान करता है। तो ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा विकल्प प्रोसेस है जो कि प्रोसेस की गई सूचना को उपभोक्ता यूजर के लिए उपयोगी स्वरूप में रूपांतरित और प्रस्तुत करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है control unit, storage unit, output unit और इनपुट यूनिट। तो राइट आंसर यहाँ पे कंट्रोल यूनिट होगा। कंट्रोल यूनिट जो है मतलब पूरा कार्य कंट्रोल का करने का करते हैं, जो हम इनपुट देते हैं हमें क्या आउटपुट चाहिए वो कंट्रोल यूनिट का कार्य होता है, ठीक है। तो कंट्रोल यूनिट उस चीज़ को कन्वर्ट करके और वापस हमें आउटपुट से प्रदान करती है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। अभी हमने बताया ऑपरेटिंग सिस्टम यूजर के बीच में होता है, जैसे लिनक्स है, यूनिक्स है और ये माइक्रोसॉफ्ट एज है, ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम है, जबकि माइक्रोसॉफ्ट विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट नहीं होती है, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट विंडो।
और जैसे माइक्रोसॉफ्ट की जो पूरी सीरीज है, वैसे तो माइक्रोसॉफ्ट भी अपने मतलब विंडो एक्सपी जो है अपना ऑपरेटिंग सिस्टम का ही पार्ट है। यहाँ पे सॉरी जो राइट आंसर सी होगा। माइक्रोसॉफ्ट एज जो है ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता। माइक्रोसॉफ्ट एज जो एक वर्ड प्रोसेसर होता है, मतलब अपने एप्लीकेशन टाइप में होता है, जहाँ पर हम इन पे टाइपिंग का या वर्ड का कार्य करते हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर सी होगा। माइक्रोसॉफ्ट विंडो तो एक पूरी सिस्टम है, विंडो सेवन, विंडो टेन, विंडो जो अपने लेटेस्ट वर्जन आ रही है, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के ही पार्ट होते हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर सी होगा, माइक्रोसॉफ्ट एज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो क्वेश्चन नंबर 51 है, रैम के बारे में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। तो दोस्तों मैं बीच में आपको बताना चाहता हूँ कि आप भी अपनी तैयारी को यहाँ पे देख सकते हैं, आपके कितने क्वेश्चन राइट हैं, कितने गलत हैं और आपकी तैयारी कहाँ तक पहुँच चुकी, कौन कौन सी कमियाँ रह गई है। अभी आपके पास टाइम है, आप उन चीज़ों के ऊपर मजबूत पकड़ बना सकते हैं और जो कमजोरी है उनको अभी आप दूर कर सकते हैं। कुछ यहाँ पे इन क्वेश्चनों से आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन कौन से टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और एक चीज़ और देखना, मैं यहाँ पे पूरे जो छः, सात और आठ नवंबर को जो पेपर हुए थे जो पिछले साल के, उनके पेपर क्वेश्चंस करवा रहे हैं, तो इनमें एक सिमिलरिटी देखना, जो क्वेश्चन छः तारीख को पूछा जा रहा है वो सात में भी पूछा गया है और आठ में भी पूछा गया है। सिर्फ डिफरेंट इतना है, वो आपको देखना है कि वो क्वेश्चन उसी टॉपिक से है, बस क्वेश्चन को चेंज कर दे, यानी कि उस टॉपिक के इर्द गिर्द ही पूछा गया है। जैसे अगर रैम से पूछा है तो रैम का क्वेश्चन पर आपको सात तारीख के पेपर में भी मिलेगा, आठ के मिलेगा, या तो फिर रैम के प्रकार पूछ लेंगे, रैम का नाम पूछ लेंगे, रैम का कुछ अन्य क्वेश्चन बनाकर पूछ लेंगे। तो ये चीज़ आप इंटरप्रेट करना, अगर आपका एग्जाम जैसे तेरह तारीख से राजस्थान पुलिस के पेपर स्टार्ट हो जाएंगे तो जो क्वेश्चन कंप्यूटर के पूछे उन्हीं टॉपिक से रिलेटेड चीज़ों को पढ़ना। एक आप ये भी देख सकते हैं इनमें कितने कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कौन कौन से टॉपिक्स, तो उन टॉपिक्स पर ज़्यादा फोकस करना है। इसके साथ ही आपको आर एस सी जो अभी जो एग्जाम्स होते हैं हाल ही में, इन क्वेश्चंस को भी आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे रैम के बारे में निम्न में से कौन सा कथन गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखे हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और फाइलों के चल रहे घटकों को अस्थायी रूप से रैम पर प्रोसेसर के लिए संग्रहित किया जाता है ताकि ऑपरेशन कर समय एक्सेस किया जा सकता है। ये बिल्कुल बात सही है, क्योंकि रैम, रैम का कार्य ये होता है, जो हम कार्य कर रहे हैं वो रैम में जो डाटा है जो रैम में रहता है, जिस समय हम उन पर प्रोसेस करते हैं तो वो डाटा रैम में ही होना, रैम में ही आता है, रैम ही प्रोसेस करवाती है। यह कंप्यूटर की प्राइमरी मेमोरीज में से एक है। बिल्कुल हमने अभी बताया था कि जो अपने कंप्यूटर की मेमोरी प्राइमरी सेकंड होती है, प्राइमरी मेमोरी में रैम और रोम दोनों प्राइमरी मेमोरी का पार्ट होते हैं, सेकेंडरी में अपने हार्ड डिस्क और ये फ्लॉपी डिस्क ही आती हैं। रैम का अर्थ रैंडम एक्सेस मेमोरी, बिल्कुल सही है, रैंडम का पूरा नाम, रैम का जो पूरा नाम है रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। और कंप्यूटर के बंद होने पर रैम की विशेष सामग्री लुप्त नहीं होती। ये हमने बताया था कि रैम जो होती है वोलेटाइल होती है, मतलब ये अस्थायी मेमोरी होती है, जैसे लाइट जाएगी तो ये लुप्त हो जाती है। तो यहाँ पे ये इन्होंने गलत बताया, ये राइट इसका क्या होगा, कंप्यूटर के बंद होने पर रैम की जो विशेष सामग्री वो भी लुप्त हो जाती है। तो इसका राइट ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प ऑपरेटिंग सिस्टम का प्राइमरी फंक्शन नहीं होता। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम अभी बताया था, ऑपरेटिंग सिस्टम एक मॉडरेट होता है यूजर और अपने हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के बीच में, तो इसका कौन सा कार्य नहीं होता है। डिवाइस प्रबंधन, डिवाइस मैनेजमेंट का कार्य करता है, फाइल मैनेजमेंट का कार्य करता है और साउंड मैनेजमेंट का कार्य भी करता है, लेकिन ये ऑनलाइन सिक्योरिटी का कार्य नहीं करता है, क्योंकि आपको पता होगा कि हमारे कंप्यूटर में जब भी वायरस आते हैं तो हमको अलग से एंटीवायरस डालना पड़ता है। अगर वायरस को रोकने का कार्य भी अगर ऑपरेटिंग सिस्टम करता तो ये उसका खुद का एक प्राइमरी फंक्शन हो जाता, लेकिन हम अलग से एंटीवायरस डालते हैं, फ़ोन देख लो या कंप्यूटर देख लो, तो जो ऑनलाइन सुरक्षा ये कार्य इसका नहीं होता, प्राइमरी फंक्शन नहीं है ऑपरेटिंग सिस्टम का। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा, सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर की अगर बात करें तो दिए गए विकल्पों से विषम का चयन करना है इनमें से, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या क्या है, laser jet printer, touch pad है, लाइट पेन है और स्कैनर है और लेजर जेट प्रिंटर। अब इनमें से विषम का मतलब, अब यहाँ पे आप एक चीज़ देख रहे हैं, स्कैनर जो है इनपुट का कार्य करता है, ठीक है। कोई भी अपनी हार्ड कॉपी पेज उसको स्कैन करके कंप्यूटर में डालने का कार्य। लाइट पेन जो है, हम जो स्क्रीन चीज़ें होती हैं, स्क्रीन वाली चीज़ों पर हम जिस पेन से यूज करते हैं वो उनको लाइट पेन कहते हैं। टच पैड स्क्रीन पे टच करके हम इनपुट डाटा कराते हैं। तो ये तीनों चीज़ जो बी, सी और डी हैं, ये तीनों जो ऑप्शन है वो इनपुट के हैं, जबकि लेजर जेट प्रिंटर जो पार्ट है ये अपने आउटपुट डिवाइस का पार्ट होता है, तो इसलिए इसमें से ये डिफरेंट है, लेजर जेट प्रिंटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67 में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम एक कंप्यूटर सिस्टम पर एक साथ कई उपभोक्ताओं को कार्य करने की सुविधा प्रदान करता है। यहाँ पे कह रहा है कि एक कंप्यूटर सिस्टम है और एक साथ कई उपयोग करता है, यानी कि सिस्टम एक है लेकिन यूजर ज़्यादा है, तो यहाँ पे ऑप्शन होगा मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम, मतलब यूजर एक से ज़्यादा है तो multi user. Batch user operating system क्या होता है, जिसमें एक साथ कोई कार्य होता है, एक प्रोसेस में जो कार्य होता है उसको बैच कहते हैं। और रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, मैंने आपको पिछले ये क्वेश्चन जो था, जो छः नंबर को फर्स्ट पारी का पेपर आता उसमें भी इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें शायद पूछा था मल्टी यूजर नहीं, शायद मल्टी बूट ऑपरेटर रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम में से एक पूछा था, तो आप देख लेना। तो इसमें जो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, इसमें एक हम जो भी कोई भी कार्य निष्पादन करेंगे वो एक रियल टाइम में होना चाहिए। इसका जो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम इसका ज़्यादातर यूज कहाँ होता है, अपने जो डिफेंस में होता है, या हम किसी चीज़ का परीक्षण कर रहे हैं, साइंटिफिक जो लैब्स होते हैं उनमें उनमें रियल टाइम में उनको एक आउटपुट चाहिए, तो वहाँ पर रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। तो यहाँ पे जो होगा मल्टी यूजर वाला, तो multi user operating system right option इसका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है। यहाँ पे आपको बताना कि इनपुट डिवाइस नहीं है। M I C R magnetic ink correct reader आपको पता है, जो अपने बैंकों में जो चेक होते हैं विशेष इंक से उनको पर लिखी हुई होती है, उस चीज़ को पढ़ने का कार्य है, तो ये एक इनपुट डिवाइस है। ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन, जो अपने ओ एम आर, जिन पर आप जो ओ एम आर शीट हैं, जहाँ पर हम ये बहुविकल्पी जो क्वेश्चन आजकल ऑफलाइन जो एग्जाम होते हैं, तो ये भी इनपुट डिवाइस है। ट्रैक बॉल जो होता है ये भी इनपुट डिवाइस होती है। और स्पीकर जो हम आवाज़ सुनते हैं तो ये एक आउटपुट डिवाइस है। तो इनपुट डिवाइस कौन सी नहीं है, स्पीकर एक इनपुट डिवाइस नहीं है, तो राइट ऑप्शन यहाँ पे डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल में कट फंक्शन के लिए इनमें से किस कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जाता है। M S Word, M S Excel, इन सब की अलग अलग जो शॉर्टकट कीज हैं तो उनके लिए अलग अलग आपको पढ़ के जाना है। तो एम एस एक्सेल में कट फंक्शन मतलब आपको किसी चीज़ को, जैसे तीन ऑप्शन होते हैं, कट होता है, कॉपी होता है, पेस्ट होता है। कट का मतलब वो चीज़ वहाँ से हट जाएगी और नेक्स्ट जहाँ पे आप उसको सेव करोगे वहीं पे मिलेगी सिर्फ आपको। कॉपी का मतलब जहाँ से आपने कॉपी की है वो वहाँ पे भी सेव रहेगी और दूसरे फोल्डर में आप ले जा रहे हो वहाँ पे भी सेव हो जाएगी, ठीक है। कट कॉपी पेस्ट तीन ऑप्शन होते हैं, अपने क्लिप बोर्ड में होते हैं ये तीनों। तो यहाँ पे इन्होंने चार ऑप्शन दिए, control plus X, control plus C, alt plus C और कंट्रोल प्लस जेड होता है। तो कट फंक्शन के लिए कौन सा काम करेगा यहाँ पे, तो कट फंक्शन के लिए जो यहाँ पे काम करने वाला है वो ऑप्शन कार्य करेगा कंट्रोल प्लस एक्स, क्योंकि कट करना है तो कंट्रोल प्लस एक्स, कॉपी करना है तो कंट्रोल प्लस सी आएगा, ठीक है, ये इसके हो जाएंगे। कंट्रोल प्लस जेड और कंट्रोल प्लस हमने बताया था कि ये रीडू अंडू के छः नंबर जो पेपर उसमें पूछा गया था, ये उसी से शॉर्टकट उससे रिलेटेड है। कंट्रोल प्लस जेड की control plus Y, control plus Z जो होता है वो अंडू होता है, रीडू के लिए कंट्रोल प्लस वाई होता है। शॉर्टकट कीजिए, इनको आप जरूर पढ़ के जाना एक बार, इनमें से एक या दो शॉर्टकट कीज पक्का पूछी जाती है हर एग्जाम में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस कंपनी या उद्योग एंटरप्राइज ने ग्राफिक यूजर इंटरफेस का आविष्कार किया था? ग्राफिक यूजर इंटरफेस, ठीक है ना। तो ये दो प्रकार के यूजर इंटरफेस होते हैं, करेक्टर यूजर इंटरफेस और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होते हैं। तो ठीक है, ग्राफिकल मैंने बताया था कोई भी डेस्कटॉप जैसे आजकल अपने मोबाइल फोन रखते हैं उनमें सब में जैसे व्हाट्सअप है उस पर क्लिक करोगे तो वो ओपन हो जाएगा, गैलरी पे क्लिक करो गैलरी ओपन हो जाएगी। करेक्टर यूजर इंटरफेस में आपको कमांड देनी पड़ती है, करेक्टर लिखने पड़ते थे। तो सबसे ज़्यादा यूज कर आजकल ग्राफिकल यूजर इंटरफेस ही हो रहा है। तो इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी जो खोज की थी वो जेरोक्स कंपनी थी, उसने की थी। निम्नलिखित में से किस डिवाइस का उपयोग हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में रूपांतरित करने के लिए किया जाता है? मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही हम पढ़ रहे थे जब आपको बताया था कि हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में रूपांतरित करने के लिए किसका उपयोग करेंगे हम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कैनर का प्रयोग, क्योंकि स्कैन अपनी फोटोज को या कोई भी डॉक्यूमेंट्स उसको स्कैन करके कंप्यूटर में सेव कर दे, जो कि एक सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट कर देता है। प्रिंटर है जो आउटपुट का कार्य करता है, ट्रैक बॉल इनपुट का कार्य करता है, मॉनिटर अपने विजुअल डिस्प्ले आउटपुट का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विकल्प एम एस वर्ड 2016 में मेन्यू में नहीं होता है? ठीक है ना, एम एस वर्ड 2016 जब हम खोलेंगे उसमें वहाँ पे टाइटल बार जो ऊपर ऊपर होता है उसमें कुछ मेन्यू, इंसर्ट, ये सब ऑप्शन आते हैं। तो मेन्यू में कौन सा ऑप्शन नहीं मिलता है? इंसर्ट, रेफरेंस, फॉर्मूला बार और होम। तो आपने पता है इंसर्ट मिल जाएगा, रेफरेंस भी मिल जाएगा और होम भी मिल जाएगा, लेकिन जो फॉर्मूला है ये एम एस एक्सेल का पार्ट होता है, एम एस वर्ड का पार्ट नहीं होता है। तो एम एस वर्ड 2016 में मेन्यू में आपको फॉर्मूला का ऑप्शन नहीं मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प जी यू आई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? मतलब मैंने अभी बताया था जी यू आई की full form graphical user interface होता है, मतलब आपको ग्राफिक्स पे क्लिक करना है वो ओपन हो जाएगी। ठीक है, तो इनमें से कौन सा है जो जी यू आई पर आधारित नहीं है? ठीक है, विंडोज, विंडो हम जैसे कंप्यूटर चलाते हैं तो वो जी यू आई पर आधारित होता है। ठीक है, Mac operating system G U I पर आधारित होता है और लिनक्स जो होता है ये भी होता है, लेकिन एम एस जो डोज होता है, ठीक है ना, एम एस डोज जो होता है ये जी आई, जी यू आई आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है। ठीक है, तो आप भी इनमें मतलब अपने क्वेश्चंस देखते रहें, आपके कितने सही हैं कितने गलत हैं, और उसी हिसाब से आप अपनी तैयारी को करते रहें। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें, जिससे कि आपका सभी प्रकार की जो नई इनसे रिलेटेड सीरीज है क्वेश्चन आंसर की और अन्य अपडेट्स हैं आपको मिलते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोशन डेटा को कंप्यूटर या दूसरे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों में प्रविष्ट करने के लिए किस इनपुट डिवाइस का यूज किया जाता है? ठीक है ना, मोशन डेटा को कंप्यूटर या दूसरे, मतलब कोई चीज़ ऐसा है जो मोशन डेटा है, मतलब मूव करता हुआ डेटा है, अगर उसको कंप्यूटर में इनपुट कराना है तो किसका उपयोग करेंगे? तो वहाँ पर राइट आंसर होगा ट्रैक बॉल। ठीक है ना, ट्रैक बॉल जैसे गेम वेम खेलने के लिए मोशन विंडोज जो होते हैं और ये अपने कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग जो सिस्टम्स होते हैं, इनमें इन चीज़ का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2016 में निम्न में से किस मेन्यू से मार्जिन और ओरिएंटल विकल्प को चुना जा सकता है? ठीक है ना, तो ये एम एस एक्सेल दो हज़ार, दो हज़ार सोलह की बात है, एम एस एक्सेल की। जैसे एम एस एक पावर पॉइंट होता है, एक एम एस वर्ड होता है और एक एम एस एक्सेल होता है। तो एक्सेल में मार्जिन्स और ओरिएंटेशन, मार्जिन्स और ओरिएंटेशन क्या होते हैं, ये पेज के लेआउट्स होते हैं, तो पेज लेआउट में से चुनते हैं। मार्जिन क्या होता है, मार्जिन जैसे अपने यहाँ पे एक पेज है, यहाँ पे हमें लेफ्ट मार्जिन, लेफ्ट में अगर थोड़ी जगह छोड़नी है तो राइट मार्जिन, राइट में अगर हमें जगह छोड़नी है तो टॉप मार्जिन, अगर ऊपर हमें जगह छोड़नी है तो नीचे अगर जगह छोड़नी है तो उसको डाउन मार्जिन, ठीक है, बॉटम मार्जिन बोलते हैं। इसी के अलावा एक अपने कई बार पूछा था गटर मार्जिन क्या होता है। गटर मार्जिन आपने देखा होगा जब कोई बुक बाइंडिंग करते हैं हम तो उस टाइम या स्पायरल जो रजिस्टर आपने देखा होंगे तो उस साइड में वहाँ पे हम जैसे जो स्पायरल करने के लिए जो जगह छोड़ते हैं उसको गटर मार्जिन बोलते हैं, क्योंकि अगर उसमें स्पायरल करने के बाद में अगर कोई चीज़ें उस पर प्रिंट हो जाएंगी तो वो उसके नीचे चली जाएंगी, या बुक को बाइंडिंग करेंगे तो वो चीज़ें उसके नीचे दब जाती हैं, तो इसलिए वहाँ पर गटर मार्जिन छोड़ा जाता है। तो ये सब किसके पार्ट होते हैं, पेज लेआउट के पार्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो इंटरनेट के संदर्भ में यूआरएल का पूर्ण रूप क्या होता है, यानी कि इसके फुल फॉर्म पूछ रहा है तो इसकी full form universal resource locator बिल्कुल सही है, ठीक है। फुल फॉर्म भी आपको पढ़ के जानी है, शॉर्टकट कीज है वो भी आपको पढ़ के जानी है। इनमें से एक दो एक दो सवाल हर साल पूछे जाते हैं। ध्वनि को रिकॉर्ड और उत्पादित करने के लिए किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है, तो ध्वनि से रिलेटेड कोई भी चीज़ होगी वो साउंड कार्ड में यूज की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एम एस वर्ड में इंसर्ट मेनू का उपयोग करके निम्न में से किसे प्रविष्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। ये पूछ रहा है कि एम एस वर्ड में इंसर्ट मेनू का उपयोग करके निम्न में से किसको प्रविष्ट नहीं किया जा सकता है। भाई इंसर्ट करना है तो इनमें से किस चीज़ को इंसर्ट नहीं किया जा सकता है, यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे टेबल है, तालिका, लाइन स्पेसिंग, आकृतियाँ और शीर्षलेख, ठीक है ना। तो आप टेबल डाल सकते हैं, ये बिल्कुल इंसर्ट कर सकते हैं टेबल को आप, आकृतियाँ भी डाल सकते हैं, शीर्षलेख या हेडर या फुटर, अपने जो दो पार्ट होता है, हेडर जो पेज में सबसे ऊपर लिखा जाता है, फुटर जो पेज में सबसे नीचे लिखा जाता है। एक होता है एंड नोट जो बुक के सबसे लास्ट में, अगर आपके पास पाँच पेज की कोई बुक है उसके फर्स्ट पेज का अगर ऊपर कोई चीज़ लिखी तो हेडर होती है, उसके फर्स्ट पेज के नीचे लिखी होती है उसको फुटर बोलते हैं, और पांच पेज के जो सबसे अंत में लिखी होती है उसको एंड नोट बोलते हैं, जो सबसे लास्ट में जो नोट लिखा होता है उसको एंड नोट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लाइन स्पेसिंग को, लाइन स्पेसिंग को इंसर्ट नहीं कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो निम्न में से कौन सा एक वेब ब्राउजर नहीं है, ठीक है। वेब ब्राउजर बताना है जहाँ पे आप कोई चीज़ सर्च कर सकते हैं, गूगल क्रोम पर सर्च कर सकते हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर पर सर्च कर सकते हैं, मोजिला फायरफॉक्स पर कर, लेकिन यूट्यूब एक सर्फिंग चैनल है, मतलब ये वेब ब्राउजर नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप वीडियोस देख सकते हैं, तो ये एक वेब ब्राउजर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से विषम का चयन करें, वही बात है, यहाँ पे माउस है, रोम है, कीबोर्ड है और माइक्रोफोन है। तो माउस एक इनपुट डिवाइस है, keyboard input device, microphone input device है, रोम जो होता है एक मेमोरी का पार्ट होता है, तो इनमें से विषम कौन सा हो जाएगा, रोम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करते हैं, इंटरनेट का फाइल ट्रांसफर करने के लिए इनमें से किस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है। तो इंटरनेट पर कई प्रोटोकॉल्स होते हैं, जैसे फाइल का ट्रांसफर करेंगे तो उसके लिए फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, मेल का ट्रांसफर करेंगे, कोई मेल हम जैसे एक जगह से दूसरी जगह सेंड करते हैं उसके लिए एक प्रोटोकॉल होता है, ठीक है। हर आदमी मतलब हर चीज़ के लिए प्रोटोकॉल होता है उसमें हर एक एप्लीकेशन के लिए। तो फाइल के लिए फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, मेल के लिए मेल ट्रांसफर जिसको <clears throat> सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल बोलते हैं, ठीक है। तो ये अलग-अलग प्रोटोकॉल होते हैं हर चीज़ के लिए। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा F T P, file transfer protocol होता है, ठीक है ना।
उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्कूल में शिक्षक 50 छात्रों के एक समूह को एक वीडियो दिखाना चाहता है, वे निम्न में से किस डिवाइस का उपयोग करेंगे? ठीक है, एक स्कूल है उसमें शिक्षक 50 छात्रों को एक समूह में एक वीडियो दिखाना चाहता है, तो उसके लिए किसका उपयोग करेगा? भाई प्लॉटर जो है ये तो आउटपुट डिवाइस है, इसके हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करती है। प्रिंटर है जो भी आउटपुट डिवाइस है, तो प्रोजेक्टर जो होता है ये अपने एक विजुअल डिस्प्ले यूनिट होती है एज ए मॉनिटर की तरह, और वहाँ पे एक साथ 50 बच्चों को आप दिखा सकते हो। एक इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होता है? ठीक है, एक इम्पैक्ट प्रिंटर बताना है, तो इम्पैक्ट प्रिंटर इनमें से कौन सा है? Thermal printer, laser printer, inkjet printer और डेजी व्हील प्रिंटर। तो इनमें से जो इम्पैक्ट प्रिंटर, इम्पैक्ट प्रिंटर दो प्रकार होते हैं, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट। ठीक है, इम्पैक्ट प्रिंटर जो स्याही और पेज एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आता है उसको इम्पैक्ट प्रिंट करते हैं, यानी कि जो आवाज़ करता हूँ या कॉन्टैक्ट में आता हूँ। तो इसमें जो डेजी व्हील प्रिंटर होता है ये इम्पैक्ट प्रिंटर का पार्ट होता है। ठीक है, thermal printer, laser printer, inkjet printer non impact printer होते हैं ये, क्योंकि इनमें जो स्याही है वो मतलब एक प्रेशर से या मतलब हीट की वजह से ऐसे इनमें यूज की जाती है। तो इनमें से जो राइट आंसर होगा वो डेजी व्हील प्रिंटर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें हम, यहाँ पे ये लास्ट क्वेश्चन है। तो इस प्रकार आपके जो टोटल क्वेश्चन के आंसर हमने यहाँ पे बता दिए। इसमें से कुछ क्वेश्चन अगर रह गए हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई क्वेश्चन गलत या आपको सही लग रहा कोई भी सुझाव वो आप जरूर दे सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें। और अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को या अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपके पास सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पहुँचती रहें। धन्यवाद दोस्तों, thank you, all the best, good bye.